तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले question को देखो कि यह कैसा question है तो अगर आप देखोगे यहां पे तो match the list first and second को अगर मैं match करूं तो गौसला इन इलेक्टो स्टेट तो जो पहला जो ए है गौसला हम सबको पता है गौसला क्या होता है टोटल फ्लक्स पाइनेट आप एक लोज सर्फेस इसको एक और तरीके से भी तो लिखा जाता है टोटल फ्लक्स E.D.S. सर्फेस एरिया चोटा सा है और चार्ज इन क्लोज अपान एफसाली नाट तो एक का कौन सा match कर गया एक match कर गया फॉर्थ बी देखो बी देखो के फैराडेला फैराडेला एमाई क्या गाता था इंडिद्यूस E.M.F. इसको में एक अलग तरीके से लिख सकता हूं 5 is equal to E.D.L. E.D.L. इंडिद्यूस E.M.F. E.D.L. लाइन इंटेग्रल अपान माइनस D.F. अपान D.T. ऐसे तो लाइन इंटेग्रल जो है E.D.L. मतलब लाइन इंटेग्रल ठीक है तो बी का कौन सा match कर गया बी का match कर गया अपना option first अब दूसरा जो part है इसका तुम देखोगे पार्ट और भी तो पार्ट है गोस्ट लाइन ус तो जो सी लाइन आपका सभाती है ऐसे बी गई होगी अगर ऐसे गई हई होगी ठीक है तो ऐसे बीष against बाई नौट से इधर निकली होगी ठीक है ऐसे नौट से निकली होगी तो ऐसे ऐसे हमें उल्टा बना दिया मैं सम्मेहरे ना तो यह close loop में मतलब b.da करोगी area vector एक close loop में b.da एक close path में b.da that is everything equal to 0 ठीक है तो gauss line magnitude जुब मतलब यह option 3 तो एम्पीर स्रेक्विटलों म्लब थाड हो जायगा एम्पीर शर्क्यूटलों क्या होता ऐं तो एम्पीर से जम क्या होता टा प्लोई ये एंपिरियल लूप है और इस में करेंट आयज़ में लोग हो रहे है को यहां ससरे आ Democr Bravo कि कहता है कि लो ELECATION नेट फिल्ड B.DL B.DL net field is equal to mu times sigma i इसके अंदर आने वाला current तो यहां से देखो कि तो B.DL is equal to B.DL और यहां से mu not तो net current i अब यहां पे conduction current plus displacement current हो जाएगा ठीक है तो mu not i conduction current को मैं लिख सकता हूँ by rate of flow of chart dq upon dt और displacement current को मैं बड़े अराम से लिख सकता हूँ epsilon not d phi upon dt the rate of change up flux तो यहां से तुम इसो multiply करोगे तो mu not i c और plus mu not epsilon not d phi upon dt बड़े अराम से लिख तो यह जो नया equation बना है यह नया equation क्या है Modify M piers or Maxwell equation ठीक है तो यह फौर्ट ऑप्शन सही है मतलब अब देखो एक एक और ना फॉर्ट है तो एक और यह सही नहीं हो सकता यह सही नहीं हो सकता और d का third दी का दी का थाड़ मतलब यह आफ़सन सही है तो आई होग कि आपको मज़ा आ गया होगा समझ में आ गया होगा इसके बाद हम करेंगे और सबको एक ही प्लेलिस्ट में जोड़ दूँगा और आप यूटूब पर कोई दिक्कत है तो यूटूब पर सर्च कर लिया करो ना जो टैग लाइन मेंसर रहता है तो यूटूब पर सर्च करोगे तो तुम्हें मिल जाएगा मेरा वीडियो क्योंकि लॉंग बताएगी तो यूटूब पर सर्च कर लिया करो तेंक यू बाइबाय टेक केर